हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का Career Path चैनल पे। तो आज मैं आपके लिए फिर से लेके आया हूँ Indian Geography के वीडियो नंबर फाइव और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे पंद्रह क्वेश्चंस और उसके बाद जितने सारे रिवोल्यूशंस मैंने आपको बोले थे कि रिवोल्यूशंस के बारे में मैंने आ, मैं आप लोगों के लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, लेकिन इसी वीडियो के लास्ट में हम लोग देख लेंगे कितने सारे रिवोल्यूशंस है, सभी के सभी रिवोल्यूशन किसके साथ रिलेटेड है वो हम लोग इस वीडियो में देख लेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहले क्वेश्चन क्या है? Which of the following state has land with maximum unusable area? Maximum unusable area कौन से स्टेट में सबसे ज़्यादा देखा जाता है? तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा राजस्थान। राजस्थान में सबसे ज़्यादा मैक्सिमम अनयूजेबल एरिया देखा जाता है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Salinity of soil is measured by. Salinity, soil का जो सैलिनिटी होता है वो किससे हम लोग मेजर करते हैं? वो किससे मेजर करते हैं? Electrical conductivity meter. Electrical conductivity meter के द्वारा हम लोग सॉइल की सैलिनिटी मेजर करते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The red colour of red soil is due to. Red soil जो होता है उसका जो कलर रेड होता है उस वो किसके कारण होता है? आंसर क्या होगा? आयरन। आयरन के लिए ये जो रेड कलर होता है रेड सॉइल का वो आ, देखा जाता है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which one is called brown paper. Brown paper किसको बोला जाता है इसमें में से? देखिए jute, cotton, silk, none of the above. क्या होगा यहाँ पे? जूट को बोला जाता है ब्राउन पेपर, ठीक है, याद रखिएगा, जूट को बोला जाता है ब्राउन पेपर। कॉटन को क्या बोला? कॉटन कहाँ पे देखने को मिलता है? कॉटन देखने को मिलता है ब्लैक सॉइल पे, ठीक है, ब्लैक सॉइल में देखने को मिलता है कॉटन, ठीक है। और सिल्क प्रोडक्शन में सबसे ज़्यादा मतलब कहाँ पे होता है सिल्क प्रोडक्शन? हमारे इंडिया में। मैंने आपको इसके पहले एक वीडियो में बताया था कि वाराणसी, ठीक है, वाराणसी में देखा जाता है सिल्क प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which crop is cultivated in Zaid season? Zaid season में कौन सा क्रॉप सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है? देखिए वाटरमेलन, कोकुम्बर, शुगर केन, कौन सा मिलता है? तो आंसर क्या होगा? वाटरमेलन भी होगा, कोकुम्बर भी होगा, ठीक है, वाटरमेलन भी होगा, कोकुम्बर भी होगा। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? बोथ ए एंड बी होगा हमारा आंसर, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है top state in producing mustard seed. Mustard seed मतलब प्रोड्यूसिंग में, प्रोड्यूस करने में कौन सा स्टेट सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करता है मस्टर्ड सीड, ठीक है। आंसर क्या होगा? राजस्थान। राजस्थान होता है मस्टर्ड सीड का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर। और एमपी क्या होता है? एमपी मैंने बताया था कि सोया, सोयाबीन सबसे ज़्यादा सोया देखने को मिलता है, ठीक है, सोयाबीन सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है एमपी में, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Study of rock is called. Rock के स्टडी को क्या बोला जाता है? रॉक के स्टडी को क्या बोला जाता है? पेट्रोलॉजी, ठीक है, पेट्रोलॉजी बोला जाता है रॉक की स्टडी को। ओके, पीडोलॉजी किसको बोला जाता है ये आप बताइए कमेंट में, क्योंकि मैंने इससे पहले एक वीडियो में बताया था पीडोलॉजी किसको बोला जाता है, किसके स्टडी को पीडोलॉजी बोला जाता है? सॉइल की स्टडी को, ठीक है, सॉइल की स्टडी को बोला जाता है पीडोलो पीडोलॉजी और रॉक की स्टडी को बोला जाता है पेट्रोलॉजी। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Silver fibre revolution is related with, silver fibre revolution किसके साथ रिलेटेड है? सिल्वर फाइबर रिवोल्यूशन वो किसके साथ होगा? कॉटन के साथ, ठीक है। तो कॉटन रिलेटेड है किसके साथ? सिल्वर फाइबर रिवोल्यूशन के साथ, ठीक है। और बाकी जो यहाँ पे रिवोल्यूशंस है उसके बारे में मैं नीचे एक साथ डिस्कस करूंगा आप लोगों के साथ, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है new alluvial soil is called. New alluvial soil, मैंने पिछले वीडियो में एक वीडियो में बताया था कि ओल्ड एलुवियल सॉइल किसको बोला जाता है। अभी यहाँ पे न्यू एलुवियल सॉइल आ गया। न्यू एलुवियल सॉइल किसको बोला जाता है? खादर को, ठीक है। खादर को बोला जाता है new alluvial soil. Old alluvial soil बोला जाता है भांगर को। भांगर को क्या बोला जाता है? ओल्ड, ओल्ड एलुवियल सॉइल। खादर को बोला जाता है न्यू एलुवियल सॉइल, ओके। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Most suitable condition, most suitable condition for the production of orchid. इसका आंसर मैंने यहाँ पे डाला था, हाँ यहाँ पे आ गया, थोड़ा मिसमैच हो गया, कोई नहीं। कि क्या है question? Most suitable condition for production of orchid, ठीक है। प्रोडक्शन ऑफ ऑर्किड के लिए सुटेबल कंडीशन क्या है? ऑर्किड, ऑर्किड सॉरी ऑर्किड है ना, ऑर्किड, ऑर्किड प्रोडक्शन के साथ किस, मतलब ऑर्किड प्रोडक्शन के लिए कौन सा स्टेट सबसे ज़्यादा सुटेबल है? आंसर क्या हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश कहाँ पे है? नॉर्थ ईस्ट में, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश है ऑर्किड प्रोडक्शन में सबसे सुटेबल स्टेट, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which one is the kharif crop. इनमें से कौन सा खरीफ क्रॉप है? इनमें से कौन सा खरीफ क्रॉप है? देखिए वाटरमेलन, व्हीट, जूट, मस्टर्ड, क्या लगता है आपको? आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा जूट, ठीक है। वाटरमेलन और सॉरी वाटरमेलन क्या है? जायद है, वाटरमेलन है जायद क्रॉप, ठीक है। व्हीट और मस्टर्ड ये दोनों क्या है? रबी क्रॉप। व्हीट और व्हीट और मस्टर्ड ये दोनों है रबी क्रॉप। तो जूट क्या हो जाएगा? खरीफ क्रॉप, ठीक है। जूट हो जाएगा खरीफ क्रॉप हमारा आंसर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which one is the highest wheat producing state in India, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? व्हीट सबसे ज़्यादा कहाँ पे प्रोड्यूस होता है, कौन से स्टेट में? यूपी में। यूपी में, उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा व्हीट प्रोडक्शन होता है, तो आंसर हो जाएगा हमारा उत्तर प्रदेश, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which state is the highest producer of mulberry silk. Mulberry silk कौन से स्टेट में सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस होता है? आंसर होगा कर्नाटका। कर्नाटका में सबसे ज़्यादा मलबरी सिल्क प्रोड्यूस होता है, ये ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ऑलमोस्ट इंडिया का नाइन्टी परसेंट सिल्क ही मलबरी सिल्क है, ठीक है, नाइन्टी परसेंट सिल्क। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which type of soil has the volcanic origin. इनमें से कौन सा ऐसा सॉइल है जिनका ओरिजिन क्या है? वॉल्केनिक ओरिजिन है, ठीक है। तो यहाँ में क्या हो जाएगा? ब्लैक सॉइल, ठीक है। ब्लैक सॉइल का जो ओरिजिन होता है वो होता है वॉल्केनिक ओरिजिन। और ब्लैक सॉइल में क्या देखने को मिलता है? कॉटन, ठीक है, कॉटन देखने को मिलता है। और कॉटन किसके साथ रिलेटेड है, कौन से रिवोल्यूशन के साथ? सिल्वर फाइबर रिवोल्यूशन के साथ। ये सभी चीज़ें आपको ऐसे ही याद रखनी होंगी, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और ये हमारा फाइनल क्वेश्चन है आज का, और उसके बाद हम लोग देखेंगे रिवोल्यूशंस। तो क्या है question, final question, which one is called spice city in India. ये तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, आपको आना चाहिए। आंसर क्या हो जाएगा? केरला। केरला को बोला जाता है स्पाइस सिटी इन इंडिया, ठीक है।
और केरला मलाबार कोस्ट है, मलाबार कोस्ट जो है केरला में वो भी है स्पाइस, मतलब स्पाइस सबसे ज़्यादा वहाँ पे ही देखने को मिलता है, ठीक है। अभी देखते हैं हम लोग रिवोल्यूशंस, इंपॉर्टेंट है ये रिवोल्यूशंस, ये आपके एग्जाम में आ सकता है। तो देखते हैं रिवोल्यूशंस के, रिवोल्यूशंस का क्या क्या है यहाँ पे देखते हैं। तो पहला क्या है, पहला है फिशरीज। फिशरीज के साथ कौन सा रिलेटेड है, ब्लू रिवोल्यूशन, ठीक है। ब्लू मतलब पानी, पानी में क्या रहता है, फिश रहता है, तो उससे आप याद रख सकते हैं कि फिशरीज के साथ क्या है, ब्लू रिवोल्यूशन, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्या है, हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर के साथ क्या है, हॉर्टिकल्चर या फिर आप एप्पल भी बोल सकते हैं, एप्पल का भी रिवोल्यूशन सेम ही है, गोल्डन रेवोल्यूशन। गोल्डन रेवोल्यूशन का किसके साथ रिलेटेड है, हॉर्टिकल्चर के साथ, ठीक है। ब्लू रिवोल्यूशन फिशरीज के साथ, आप याद रखिए। उसके बाद क्या आता है, जूट। जूट के साथ क्या होगा, golden fibre revolution. Golden fibre revolution, देखिए एक है सिल्वर फाइबर रिवोल्यूशन, एक है गोल्डन फाइबर रिवोल्यूशन। तो सिल्वर फाइबर जो है, सिल्वर फाइबर रिवोल्यूशन वो क्या है, कॉटन, और गोल्डन फाइबर है जूट, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, मीट प्रोडक्शन। मीट प्रोडक्शन के साथ क्या है, मीट प्रोडक्शन के साथ रेड रिवोल्यूशन, ठीक है। रेड रिवोल्यूशन के साथ रिलेटेड है मीट। मीट क्या होता है, मीट का कलर रेड होता है, तो उसके साथ आप याद रख सकते हैं रेड रिवोल्यूशन है मीट प्रोडक्शन, ठीक है। उसके बाद है क्या, फूड प्रोडक्शन। फूड प्रोडक्शन के साथ क्या रिलेटेड है, green revolution. Green revolution food production, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्या है, ऑयल सीड्स। ऑयल सीड्स के साथ क्या है, येलो रिवोल्यूशन। ऑयल का कलर क्या होता है, मतलब जो हम लोग खाने के लिए यूज़ करते हैं लगभग येलो कलर का होता है, तो ये क्या हो जाएगा, येलो रिवोल्यूशन के साथ ऑयल सीड्स, ठीक है। बढ़ते हैं next question, next question, next option, egg और पोल्ट्री। एग और पोल्ट्री के साथ क्या है, सिल्वर रिवोल्यूशन। ये फिर से आप याद रखिएगा, नॉट सिल्वर फाइबर, ये है ओनली सिल्वर। ओनली सिल्वर बोला जाएगा तो आ जाएगा एग और पोल्ट्री रिवोल्यूशन, मतलब पोल्ट्री के साथ रिलेटेड है सिल्वर रिवोल्यूशन। और अगर सिल्वर फाइबर रिवोल्यूशन आ गया तो हो जाएगा कॉटन। ये बार बार मैं इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये थोड़ा कंफ्यूज कर सकते हैं आप लोगों को। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है पेट्रोल और डीजल। पेट्रोल और डीजल के साथ क्या रिलेटेड है, black revolution. Petrol diesel black revolution, ठीक है। उसके बाद क्या है, फर्टिलाइजर। फर्टिलाइजर से क्या रिलेटेड है, ग्रे रिवोल्यूशन। ग्रे रिवोल्यूशन किसके साथ रिलेटेड है, फर्टिलाइजर के साथ, ठीक है। उसके बाद क्या है, कोकोआ। कोकोआ और लेदर। लेदर किसके साथ रिलेटेड है, brown revolution. Brown revolution, leather का कलर लगभग क्या होता है, ब्राउन टाइप का, तो ब्राउन रिवोल्यूशन रिलेटेड है लेदर के साथ या कोको, कोकोआ के साथ, ठीक है। उसके बाद लास्ट जो आता है मिल्क रेवोल्यूशन, जो कि व्हाइट रिवोल्यूशन हमें, हमें पता है, ये बहुत ही फेमस है। व्हाइट रिवोल्यूशन रिलेटेड है मिल्क के साथ। और व्हाइट रिवोल्यूशन का फादर किसको बोला जाता है हमारे इंडिया में, father of white revolution that is doctor Verghese Kurien, ठीक है। तो ये थे हमारे आज के पंद्रह क्वेश्चंस और सभी रिवोल्यूशंस के बारे में मैंने एक ही साथ डिस्कस कर दिया आपके साथ। और आपको कोई भी डाउट है आप ज़रूर से कमेंट कीजिए, कमेंट में बताइए क्या डाउट है। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे मैं सभी पीडीएफ अपलोड कर देता हूँ। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक डाला हुआ है, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। और मैं ऐसे ही आपके लिए वीडियोज़ लाता रहूँगा। आप कमेंट भी कर सकते हैं किस टाइप की वीडियोज़ आपको पसंद है, किस टाइप की वीडियोज़ आपको चाहिए, तो उसी हिसाब से मैं वीडियो बनाऊँगा।
तो आज के लिए यहाँ पे ख़त्म करते, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Thank you.